हेलो दोस्तों, Rajasthan की सीमाओं से संबंधित 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आपका welcome है दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। तो सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, Rajasthan के निम्न जिलों में से किस एक जिले की सीमा उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश से मिलती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर छः, जो धौलपुर जिला है उसकी सीमा मिलती है उत्तर प्रदेश के साथ साथ में मध्य प्रदेश के साथ भी। नेक्स्ट है, Rajasthan की पाकिस्तान के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा की कुल लंबाई है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब बिल्कुल करेक्ट है, एक हज़ार सत्तर किलोमीटर है। कितनी है दोस्तों? एक हज़ार सत्तर किलोमीटर है पाकिस्तान के साथ लगने वाली अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई। नेक्स्ट है, वह राज्य जो Rajasthan के साथ सीमा नहीं बनाता है वह है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर छः, जो हिमाचल प्रदेश राज्य है वह Rajasthan के साथ सीमा नहीं बनाता। इसके अलावा मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और पंजाब, ये तीनों ही राज्य Rajasthan के साथ में सीमा बनाते हैं। नेक्स्ट है, Rajasthan के निम्न में से किस जिले की अंतर्राष्ट्रीय व अंतर्राज्यीय सीमा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, जो बाड़मेर जो जिला है उसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान के साथ लगती है और इसके साथ में ये अंतर्राज्यीय सीमा भी बनाता है। नेक्स्ट है, रेड क्लिफ रेखा Rajasthan के कितने जिलों को लगती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सेवन बिल्कुल करेक्ट है, चार जिलों को लगती है, जिसमें बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर और गंगानगर है। नेक्स्ट है, रेड क्लिफ और रेखा कब अस्तित्व में आई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, जब हमारा देश आज़ाद हुआ था उसके बाद में भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था, उसके बाद में आई थी रेड क्लिफ रेखा अस्तित्व में, मतलब उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में। नेक्स्ट है, निम्न में से किस जिले की सीमा किसी भी राज्य या देश से नहीं मिलती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, जोधपुर की सीमा नहीं लगती है, ना तो किसी राज्य के साथ लगती है ना ही किसी देश के साथ लगती है। इसके अलावा जयपुर, बांसवाड़ा और भीलवाड़ा की लगती है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा जिला हरियाणा के साथ सीमा नहीं बनाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the, Karauli जो जिला है वह हरियाणा के साथ सीमा नहीं बनाता। इसके अलावा चूरू, सीकर और जयपुर ये तीनों ही हरियाणा के साथ सीमा बनाते हैं। नेक्स्ट है, पाकिस्तान की सीमा के सबसे नज़दीक स्थित जिला मुख्यालय है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है श्री गंगानगर जो जिला है उसका मुख्यालय सबसे नज़दीक है पाकिस्तान के सीमा के। नेक्स्ट है, गुजरात के साथ सर्वाधिक सीमा किस जिले की लगती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, जो उदयपुर जो जिला है उसकी सीमा लगती है गुजरात राज्य के साथ में सबसे लंबी सीमा। नेक्स्ट है, किन जिलों की अंतर्राज्यीय सीमा सबसे छोटी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, जो बाड़मेर जो जिला है उसकी जो अंतर्राज्यीय सीमा है वह सबसे छोटी है। नेक्स्ट है, Rajasthan में अंतर्राज्यीय सीमा वाले जिलों की संख्या है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, कुल मिलाकर तेईस जिले अंतर्राज्यीय सीमा बनाते हैं और Rajasthan और राज्य में। नेक्स्ट है, Rajasthan के सीमा पूर्व में किस राज्य से संयुक्त है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, ये उत्तर प्रदेश राज्य के साथ में संयुक्त है सीमा। नेक्स्ट है, गुजरात के साथ सबसे छोटी सीमा बनाने वाले जिले का नाम है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है बाड़मेर जिला बनाता है सबसे छोटी सीमा गुजरात के साथ। नेक्स्ट है, निम्न में से Rajasthan के किस जिले की अंतर्राज्यीय सीमा सर्वाधिक है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से झालावाड़ जो जिला है उसकी जो अंतर्राज्यीय सीमा है वह सर्वाधिक है। नेक्स्ट है, Rajasthan भारत के किस भाग में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, उत्तर पश्चिम भाग में स्थित है Rajasthan भारत के। नेक्स्ट है, निम्न में से Rajasthan के किस जिले की सीमा मध्य प्रदेश से संयुक्त है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, जो झालावाड़ जो जिला है उसकी सीमा संयुक्त है मध्य प्रदेश के साथ में। नेक्स्ट है, Rajasthan के जिस जिले से अधिकतम जिलों की सीमाएं स्पर्श करती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, जो पाली जो जिला है उसकी सीमा सबसे ज़्यादा जिलों को स्पर्श करती है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा जिला अंतर्राज्यीय सीमा पर स्थित नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर छः, जो बूंदी जो जिला है वह अंतर्राज्यीय सीमा पर स्थित जिला नहीं है। नेक्स्ट है, Rajasthan में जिला जो उत्तर प्रदेश व मध्य प्रदेश की सीमा रखता है वह है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर छः, धौलपुर रखता है उत्तर प्रदेश के साथ साथ में मध्य प्रदेश की सीमा। नेक्स्ट है, Rajasthan का कौन सा जिला हरियाणा राज्य के हिसार जिले की सीमा को छूता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है हरियाणा हनुमानगढ़ जो जिला है वह छूता है हरियाणा का जो हिसार जिला है उसकी सीमा को। नेक्स्ट है, गुजरात सीमा के निकट कच्छ के रण का कुछ क्षेत्र राज्य के किन जिलों में विस्तृत है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर छः, बाड़मेर और जालोर के अंदर विस्तृत है जो कच्छ का रण है उसका कुछ क्षेत्र। नेक्स्ट है, जैसलमेर जिले की सीमा पाकिस्तान से लगने वाली लंबाई है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर छः बिल्कुल करेक्ट है, चार सौ चौंसठ किलोमीटर की सीमा लगती है जो कि जैसलमेर के साथ लगती है और ये पाकिस्तान के साथ लगने वाली सबसे बड़ी सीमा है। नेक्स्ट है, हरियाणा के कितने जिले Rajasthan से लगे हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, कुल मिलाकर सात जिले लगे हुए हैं हरियाणा के Rajasthan से। नेक्स्ट है, Rajasthan के कितने जिले पंजाब से लगे हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, कुल मिलाकर दो जिले लगे हुए हैं पंजाब के Rajasthan से। तो आशा करता हूँ दोस्तों Rajasthan की सीमा से रिलेटेड ये 25 क्वेश्चन आपको पसंद आएंगे दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा दीजिए ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त कर सकें। और इस वीडियो को अपने तमाम दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से शेयर भी कर दीजिए। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। Thank you दोस्तों।